माल्दिव के राश्टपती मोईजु के भारत विरोधी रुख का खामियासा अब माल्दिव उठाने लगा है और सबसे बड़ा और तकड़ा जटका अब लगा है खुद राश्टपती मोईजु को जब उनकी पार्टी को सियासत की बिसात पर भी एक बड़ी हार का सामना करन है दरसल उसकी वज़े भी भारत विरोध ही बताई जा रही है दरसल राश्टपती बनने से पहले माले के मेयर थे मुईजु और मेयर पद छोड़कर राश्टपती का चुनाव उन्हों और ये चुनाव जीत गए और ऐसे में माले में हुआ है मेयर पद का उप चुनाव और इस चुनाव में ही मालदीव की जनता ने खासतोर पर माली की जनता ने राश्टपती मुईजु को आईना दिखा दिया है उनके इस तरह के परताओ के लिए उन्हें एक तरह से ससा भी द पड़ा है उनकी पार्टी के उम्मिद्वार माल्दीवियन डोमेक्रिटिक पार्टी के उम्मिद्वार से बहुत पीछे रह गए और ऐसे में माना ये जा रहा है कि जिस तरह का रुक मौईजू का था उसे लेकर के जनता भी आहत है क्योंकि भारत लगातार उनके एक मित्र द सबसे पहले वो भारत की आतरा करता था क्योंकि जैसे ही माल्दीव ब्रतानिया हकूमत से आजाद हुआ था उसके बार भारत ऐसा पहला देश था जिसने देश के दौरत पर माल्दीव को मानिता दी थी देश का दर्जा दिया था और तब से ही भारत माल्दीव की लगातार मदद भी करता रहा है ना सिर्फ आर्थिक मदद बल्कि सैनी मदद भी भारत की और से की गई दो धुरू हेलिकॉप्टर भी दिये गए थे लेकिन वक्त के साथ साथ वहां की लीडर्शिप ने जिस तरह से प्रो चाइना एक्टिविटे शुरू की उसके बाद ना सिर्फ माल्दिव को नुकसान हो रहा है बल्कि एक बड़े करज के बोज तले भी वो दबा हुआ नजर आ रहा है और ऐसे में ताजा उदारन था मॉईजू का जिनोंने परंपरा तोड़ते हुए राश्पती पद संभालते ही भारत का दोरा करने की बजाए कुछ दूसरे भारत विरोधी रुख रखने वाले देशों का दोरा करना मुनासिब समझा लेकिन सिर्फ 58 दिन बाद ही उनकी जनता ने उन्हें आइना दिखा दिया कि उनका ये कदम उनके और देश के यानि माल्दियू के हित में नहीं है माली के मेर का चुनाओ हुआ और यहां मुईजी की पार्टी को एक करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा और वहां जीती प्रो भारत रुख रखने वाली माल्दीवियन डिमोक्रिटिक पार्टी और इनके उमिद्वार ने जीत करके बताया कि दरसल माली की जनता माल्दियू की जनता जिस तरह का मुईजू का रुख है उससे बिलकुल पसंद नहीं करती यानी साफ संदेश है कि जिस तरह से मुईजू के कदमों से देश को नुकसान हो रहा है ना सिर्फ आर्थिक तोर पर बलकि अब सियास्यत की बिसात पर भी एक बड़ा नुकसान उन्हें उठाना पड़ा है और उमीद इससे जनता ये कर रही है कि शायद मुईजू आगे भारत विरोधी कोई भी कदम उठाने से पहले अब सौ बार सोचेंगे